मैंने पूरी फिल्म तो नहीं देखी पर जो सुना है और कल मैंने एक छोटा सा वीडियो उसके निर्माता और जो वहाँ उसमें एक हीरोईन बनी है उसकी मैंने जब बात सुनी तो वो प्रमानित कर रहे हैं इस बात को कि ये जो एक कहानी वो तो तीन लोगों की है किन्तु वहाँ ये निरंतर हो रहा और हज्जारों की संख्या में ऐसा हुआ है तो ये एक सत्य कहानी है उस घटना पर ही सत्य कहानी के आधार पर पिक्चर बनी है और ये तो अभी उन्होंने पिक्चर बनाने की हिम्मत की है उनको मैं बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ बहुत हिम्मत का काम किया है पर ये सिर्फ केरल में नहीं हो रहा है ये भोपा प्रपास के साथ हैं, हमने इसके पहले भी आपको मीडिया को बताया था कि इस प्रकार की घटना है, लब जिहाद में लड़कियों को फसाया जा रहा है और लब जिहाद के बहाने उनके साथ कुकर्म होते हैं, उनके साथ बहुत सारे अत्याचार होते हैं, तो वो फिल्म की मा प्रच्चों की सुरक्षा भी कर सकें आवश्यक नहीं है कि सिर्फ लड़कियां लड़कों को भी इसमें बरगला कर फुसला कर उनको लिया जाता है और एक बहुत बड़ा आतंक बाद का विशय सामने आता है एक बहुत ही घिनोना शडियंत्र जो हमारे हिंदू बालक और बा करने का यह शडियंत्र पाकिस्तान और अन्य देशों से प्रयोजित है और भारत के छुपे हुए गद्दार भारत में छुपे हुए गद्दार इस सब काम को अपने संरक्षन में करवाते हैं हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद